ठीक है प्रिशानत आप रहा है हमारे साथ जैनेंद्र अबार सहीगों की जोड़ों है जैनेंद्र कुछ देर पहले विपक्षी नेता मार्च निकाल रहे थे खड़के जो है वो राउल गांधी को लेकर रमला कर रहे थे अब राउल गांधी संसत के सदर से इस था क्योंकि नियमा नुसार दो साल की जो सदर सावी थी कल राउल गांधी को इसके बाद उनके सदर स्कता पर खतरा मंड़ा रहा था इंतजार से नोटिफिकेशन का था जो कि 24 घंटे बाद आज कुछ दिर पहले आ गया है फिलहाल कॉंग्रस की तरफ से कोई रियक्शन न दाजा था अफिशल कोई रियक्शन नहीं आया है लेकिन जाहिर है कि आने वाद इनों में कहीं न कहीं कॉंग्रस विक्टिम कहीं उस्ताहन भूती लेने की कोशिश करेगी और मेरे साथ मलिक आर्जुन खरगे हैं अदर्शाब बने रहे हैं प्रतिक्रिया में की कोशिश कर प्रतिक्राइंगे अब लाइन दर्बने रहे हैं तर राहूल जी की सदस्तिता चली गई है इस पर क्या रियक्शन है नोटिफिकेशन आ गया है सर क्या इस पर रियक्शन करेंगे सर राहूल गांदी की सदस्तिता रद हो गई है अब वो सांसर नहीं है इस पर क्या रियाक्शन देंगे सर देखिए उनको सच के बोलने के लिए वो राहूल जी को डिस्क्वालिफाई करने के लिए सारे प्रियाख किये और सच बोलने वालों को लोग संत्र के उसलों के अनुसार और समिदान के सहथ और उसकी रक्षा के लिए और जन्ता के हकूब के लिए लगने वालों का मुँ बंद करने के लिए उनको सदन से बाहर गणा जाए है और ऐसी कुंसा बड़ी अफराद थी कि डिवे मिशन केस में जिस व्यक्ति को कोई संबंध नहीं है और वो व्यक्ति कोई बैकवर्ड क्लास का फावर्ड क्लास का ये क्वेश्चन भी नहीं है लेकिन जो लोग यहां पर से पैसे लेके बागे जो नीरो मोदी होंदो ललित मोदी होंदो माल्या होंदो वो क्या बैकवर्ड क्लास के देखा तो ये जब ये अलसा एक पर्शवशन बना रहे हैं कि राहूल जी बैकवर्ड क्लास से खाब होने और राहूल जी जो सचाई देश के सामने रखना चाहिते हैं और रख रहे हैं वो उनको जचरा ने तो इसलिए वो अगर राहूल जी को बाहर डाले तो उनकी समच्चा खतम होती है ऐसा उनके समझ में आता हो गया लेकिंग उनकी समच्चा खतम होने वाले भी जो जो चाइंट पर्लमेंटरी कमेटी का डिमाइंड है जेपीसी का डिमाइंड है हम रखेंगे लड़ते रहेंगे और डेमोकरसी की हिफाज़त के लिए हमको जेल भी जाना पड़े है हम जाएंगे हमारे पूरी पार्टी चाया रहे अब कम से कम हमारे सव सवासोलों की दिल गए है अब लड़ते रहें अब आगे की रण्मी से क्या होगी अब अरे सुनों पुष्णिक रमकुमी के हमारा मेटिंग पांच मेजे ऑंग्रेस आफिक के हमने बलाया है सब्सक्राइब को वहाँ पर बुला कर इस जांग से किस तरीके से इस लड़ाई को आगे लेकि चलना इसे हम साइक है लाकोट का रास्ता भी खुला हुआ है आपके लिए लेकिन मेंबर्शिप गई है इस इस ताकालिक कारवाई पर क्या कहेंगे तरह यह हमने तो कहा कि वो सच बोलने वालों को सदन के अंदर रखना नहीं है इसलिए सदन के बाहर डाल रहे हैं लेकिन सदन के बाहर भी हम बो लेंगे और कहीं भी अगर यह जो पब्लिक मीटिंग होते हैं उसमें भी हम बोलते रहे हैं तो सुना आपने आदर्श कॉंग्रेस अद्रक्ष मलिकार जुन खरगे की प्रतिक्रिया राहूल गांडी की सदसिता जानने के बाद और सीधे तोर पर मलिकार जुन खरगे ने कह विपी ने उससे उन्होंने बात की और सीधे तोर पर उन्होंने कहा कि विपक्ष के आवास को दबाने की कोशिश हो रही है देश के सामने राहूल गांडी सच रख रहे हैं हम रुकेंगे नहीं हम जुकेंगे नहीं यह उन्होंने कहा और लगातार पब्लिक के सामने जंता के सामने अपनी बाते हम रखते रहेंगे आगे के रनलीति क्या होगी इसको ले कर अभी उन्होंने बहुत ज़ादा खुलासा तो नहीं किया लेकिन कहा जंता के सामने हम सच रखते रहेंगे हमारी आवास को तबाने के कोशिश हो रही है राहूल गांदी की सदस्ता इसलिए वो सवाल पूछ रहेते सदन के भीतर, अपनी बात रख रहेते सदन के भीतर और इसलिए उनके ओपर ये कारिवाई की गई है। आपको रखे आगे